हेलो क्यूटीज़, आज हम बात करने वाले हैं love me if you dare के एपिसोड थ्री की। जैसा कि हमने अभी तक देखा था, जिनयाओ बोजिनियन की असिस्टेंट है और वो लोग एक Investigation करने गए थे। वहाँ से आते हुए जिनयाओ बोजिनियन से उसके Investigation के बारे में पुलिस को बताने के लिए कहती है। जुनरैन भी कह रहा होता है कि एक बार प्रोफेसर से बात करा दो, वो सब कुछ समझा देंगे। पर बोजिनियन बात नहीं करना चाहता था। वो कहता है कि इससे पहले किसी भी चीज़ की डीब्रीफिंग मैंने इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी के प्लेटफॉर्म पे दी थी और तुम आज कह रही हो कि मैं ऐसी एक चलती फिरती गाड़ी में सब कुछ बताऊं। अब इसकी बातों से तो यही था कि बोजिनियन डीब्रीफिंग नहीं करेगा और पुलिस फ़ोन लाइन पे थी। तो जिनियाओ कहती है कि प्रोफेसर अभी सब डॉक्यूमेंट्स तैयार कर रहे हैं तो वो सबको थोड़ी देर बाद आपके सामने ही बता देंगे। फिर दिखाते हैं जिनियाओ जब कुछ कॉपीज़ कर रही थी तो वहाँ पे बोजिनियन भी खड़ा था और वो उसको देख के बार बार उसकी सब प्रोफाइल निकाल रहा था कि तुम दुखी लग रही हो, जो मैंने पहले तुम्हारे बारे में असेसमेंट दिया था वो शायद गलत था, तुम्हारी ये प्रॉब्लम तुम्हारे फादर से रिलेटेड है, और वो उसको ऐसे ही करे जा रहा था। तो जिनियाओ उसको समझाती है कि प्लीज़ यहाँ पे जो पुलिस है वो भी इस केस को सॉल्व करना चाहती है, वो भी बहुत अच्छे लोग हैं, तो प्लीज़ उनके सामने एरोगेंटली बिहेव मत करना और अगर वो कोई क्वेश्चन करें तो प्लीज़ उनका आंसर भी दे देना, उनसे प्यार से बात करना और सरकास्टिक वे में भी उनसे बात मत करना। बोजिनियन कहता है कि मैं किसी से भी सरकास्टिक वे में बात नहीं करता हूँ, वो तो बस आईक्यू में डिफरेंस हो जाता है। फिर दिखाते हैं बोजिनियन अपनी ब्रीफिंग देनी शुरू करता है। वो बताता है कि criminal हमारा बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो कम्युनिकेशन करने में बहुत अच्छा है, वो दूसरे लोगों से बहुत प्यार से बात करता है और वो एक एरिया उसने मैप कर रखा था कि वो इसी एरिया के आसपास ही रहता है, इतनी मीटर की रेडियस में ही रहता है, क्योंकि उसके सारे विक्टिम्स यहीं पे हैं और वो जैसे सबको किडनैप कर रहा है और वो लोग उधर से ही किडनैप हो रहे हैं, तो उसने अपना घर उधर ही कर रखा है और वो अपने घर पे ही रखता है विक्टिम्स को। और बोजिनियन ये भी बताता है कि 90% विक्टिम्स जो किडनैप हुए हैं वो अब तक मर भी चुके होंगे, क्योंकि दो हफ्ते से ज़्यादा हो गए हैं उन्हें गायब हुए हुए। और फिर वो ये कह देता है कि कंप्लीट प्रोफाइल के लिए मुझे बॉडीज़ चेक करनी है विक्टिम्स की, तब मैं पूरी प्रोफाइल बता पाऊँगा। तो जुनरैन पूछता है कि प्रोफाइल के लिए आपको बॉडीज़ की ज़रूरत क्या है, तो बोजिनियन कहता है कि वो विक्टिम की बॉडीज़ मुझे उस criminal की मेंटलिटी बताएंगी, वो बताएंगी कि वो किस तरीके से Murder कर रहा है, तो मैं उसको अच्छे से डिफ़ाइन कर पाऊँगा। फिर दिखाते हैं जिनयाओ बहुत ज़्यादा परेशान थी क्योंकि उसको दुख हो रहा था कि वो सारे विक्टिम्स मर गए होंगे जिनको पकड़ा गया है। उसको एक उम्मीद थी कि अभी तक बॉडीज़ नहीं मिली, इसका मतलब वो शायद ज़िंदा हो सकते हैं। अभी उसके पास बोजिनियन का मैसेज आता है, वो उसको अपने घर बुला रहा होता है। तो उस टाइम पे जिनियाओ जुनरैन के साथ ही थी, तो जुनरैन उसको बोजिनियन के घर पे लेके जाता है, जहाँ पे बोजिनियन एक वाइट बोर्ड के सामने बैठा होता है और चारों तरफ उसके पास फाइल्स ही फाइल्स होती है। वो सोच रहा था कि वो criminal कौन होगा, कैसे होगा।
क्या करता होगा, कैसे उसने Murder किया होगा। जिनियाओ जुनरैन को बताती है कि इस टाइम ऐसा तो लग रहा है कि बोजिनियन अपनी ही दुनिया में खोया हुआ है, मगर ऐसा नहीं है, वो सब कुछ सुन सकता है। तो वो लोग वहाँ पे एक पैटर्न नोटिस करते हैं कि जिस दिन उन लोगों ने रिपोर्ट लिखाई है पेरेंट्स ने अपने बच्चे के गायब होने की, नॉर्मली बच्चा उससे दो दिन पहले ही गायब हो चुका था, क्योंकि वो सारे बच्चे जो किडनैप हुए थे वो सोलह सत्रह साल के थे, तो उनके पेरेंट्स उनको एडल्ट ही समझते थे कि अगर वो एक दो दिन घर पे नहीं आ रहे तो वो कहीं और होंगे, मगर उससे अगर ज़्यादा टाइम हो गया तब वो उनके बारे में ढूंढने की कोशिश किया करते थे। इसीलिए जो पुलिस रिपोर्ट्स थी वो सारी दो दिन बाद की थी एक्चुअल किडनैपिंग के। जिन याओ जुनरैन से डिस्कस कर रही होती है कि शायद उन बच्चों को ब्लैक मार्केट में बेच दिया गया हो, इसलिए इस एज के बच्चे किडनैप हुए हैं। मगर जुनरैन उसको समझाता है कि ब्लैक मार्केट में बच्चों को बेचना आसान काम नहीं होता, तो उसके लिए तो और छोटी मतलब कम उम्र के बच्चे लिए जाते हैं, तो ये काम नहीं है, कुछ और ही है। तभी वहाँ पे बोजिनियन आके बताता है कि मैंने तीन प्लेस मैप आउट करी हैं, उन, उन जगहों को जाके चेक करो, वहाँ पे शायद हमें बॉडीज़ मिल सकती हैं। जुनरैन इतने सुन के चला जाता है वहाँ से और जिन याओ भी जाने के लिए कहती है, मगर बोजिनियन कहता है तुम यहीं पे रुको, मुझे रात को तुम्हारी ज़रूरत हो सकती है। रात को जिन याओ के पास फ़ोन आता है कि एक बॉडी मिली है, वो जाके बोजिनियन को उठाती है, मगर बोजिनियन उसको चैनमो समझता है और वो कहता है कि सो जाओ। जिन याओ को लगता है कि चैनमो शायद उसकी गर्लफ्रेंड होगी और इतने में ही बोजिनियन उठ जाता है। कार में जिन याओ काफ़ी डिप्रेस होती है क्योंकि उसे लगा था कि शायद अभी तक डेड बॉडीज़ नहीं मिली, इसका मतलब वो ज़िंदा ही होंगे, मगर बोजिनियन कहता है कि मैं कभी भी मिस्टेक नहीं करता हूँ, जो मैंने बताया है वो बिल्कुल ठीक ही है। फिर याओ उससे पूछने लगती है कि तुमने मुझे ही अपनी असिस्टेंट क्यों रखा, तो वो कहता है कि क्योंकि तुम अनोइंग नहीं हो और तुम गुड लुकिंग भी हो। फिर वो लोग उस साइट पे पहुंच जाते हैं। वहाँ पे जुनरैन याओ से कहता है कि तुम कार में ही बैठ जाओ, तुम्हें वो सब अच्छा नहीं लगेगा जो वहाँ पे है। बोजिनियन भी कहता है अगर तुम्हें डर लग रहा है तो कार में ही बैठ जाओ। याओ याओ कार में जाके बैठती है तो कार जिसका नाम एंडी था वो बहुत इंटेलिजेंट कार दिखाई गई है। उसको पता चलता है कि याओ याओ दुखी है तो वो कुछ ऐसी वीडियोस चला देती है जिससे याओ याओ को अच्छा फील हो। दूसरी साइड दिखाते हैं, साइड पे छः बॉडीज़ मिली थी और वो छः पार्ट्स में कटी हुई थी। जुनरैन कहता है जितने बच्चे किडनैप हुए हैं उनमें से सब ने तो रिपोर्ट भी नहीं लिखाई है अभी तक। बोजिनियन वहाँ पे देख रहा होता है कि कैसे कैसे उस किडनैपर ने, मर्डरर ने ये सारे काम किए होंगे। बोजिनियन घर पे आके बस यही सोचने में लगा था कि उसने ये सब काम क्यों किया होगा। दूसरी साइड दिखाते हैं याओ याओ बोजिनियन के घर पे आती है और जब कोई नहीं बोलता तो वो देखती है रूम में बोजिनियन एक कुछ बना रहा होता है और नीचे उसका पैर एक टोर्टोइज से टकरा जाता है। जियो आके बताता है कि इसका नेम चैनमो है और ये किसी की नहीं सुनता, तो वो चैनमो Bo Jinyan का पेट था। याओ याओ पूछती है जियू से कि वो क्या बना रहा है, तो जियू बताता है कि वो मशीन बना रहा है जिससे ये सब Murder किए गए हैं। Bo Jinyan यही करके देख रहा था कि कैसे उसने Murder किया होगा और कब किया होगा, कैसे किया होगा। तभी याओ याओ उसको ऑटोप्सी रिपोर्ट दिखाती है, जिसको देख के Bo Jinyan कहता है कि अब मुझे समझ आ गया है कि ये क्या है। स्टार्टिंग में वो Murder उससे ढंग से नहीं हो पाते थे, उसको प्रॉब्लम होती थी क्या चीज़ कैसे करनी है, मगर धीरे धीरे वो इसमें प्रो होता गया। फिर Bo Jinyan मीटिंग बुलवाता है और उसमें उनको एक्सप्लेन करता है कि उसने Murder कैसे किया और क्यों किया। वो कहता है कि उसका कुछ ट्रिगर रहा होगा, मतलब उसमें ये सारी वो पहले से ही होंगी कि उसको ऐसे करना है ऐसे करना है, मगर शायद उसका कुछ फैमिली मेम्बर मरा हो या उसका कुछ ब्रेकअप हुआ हो, शादी वादी टूटी हो, कुछ किसी रीज़न की वजह से उसने ये काम शुरू किया और छः महीने पहले से ये काम होता आ रहा है। वो समझाता है कि जो हमें फर्स्ट विक्टिम मिला उसमें क्या था कि अगर गला काटा गया था तो उसमें बहुत सारे निशान थे, हाथ वाथ काटने में बहुत सारे निशान थे, मगर जो लास्ट विक्टिम था उसकी जो बॉडी काटी गई थी वो एकदम डायरेक्ट कट थी। तो इसीलिए एक ऐसी मशीन है जो डायरेक्ट के डायरेक्ट छः पार्ट्स में बॉडी को कट कर देती है। और फिर वो उस मशीन का मॉडल उन सबको दिखाता है। दूसरी साइड एक विक्टिम का डैड जो स्टार्टिंग में Bo Jinyan के घर में घुस गया था तोड़फोड़ करने के लिए, वो याओ याओ से कह रहा होता है कि प्लीज़ मैं Bo Jinyan से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मेरा बेटा अभी तक नहीं मिला तो उसके ज़िंदा होने के चांसेस हैं, अगर मैंने उनको ऑफेंड कर दिया है तो प्लीज़ मैं उनसे माफ़ी मांग लूँगा, मगर वो मेरे बेटे को मिलवा दें, ढूँढने में हेल्प करें। याओ याओ उसको समझाती भी है कि वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, अगर वो ज़िंदा है तो वो उसको ढूंढ ही लेंगे। दूसरी साइड दिखाते हैं जुनरैन को पता चलता है कि एक बॉडी और मिली है। जुनरैन ये बताने के लिए Bo Jinyan के विला में आता है और वहाँ पे हमें पता चलता है कि Bo Jinyan ने उस टाइप की मशीन बना ली है जिससे Murder किया गया होगा। याओ याओ पॉइंट आउट करती है कि तुम्हें भी इस टाइप की मशीन बनाने में कितना टाइम लग गया, तुमने कितने सारे ब्लेड्स वेस्ट करे, तो वो तो बहुत एवरेज इंसान है, उसको भी काफ़ी टाइम लगा होगा, उसने भी इससे ज़्यादा वेस्ट किया होगा। जुनरैन कहता है ये सारी चीज़ें तो बहुत लिमिटेड आती हैं और ये किसी को ऐसे आसानी से मिलती भी नहीं है, तो मैं चेक करता हूँ कि कहाँ से कितना आया होगा। इतना ही कह के वो वहाँ से जाने लगता है, चला भी जाता है। तभी जियू कहता है कि बस ये मशीन देखने आया था यहाँ पे। तब जुनरैन वापस आके वो रिपोर्ट दिखाता है। जो बॉडी मिली थी वो एक पंद्रह सोलह साल के लड़के की थी, वो भी एक साल पुरानी बॉडी थी। Bo Jinyan कहता है कि इससे हम डीएनए तो ले ही सकते हैं। जुनरैन कहता है डीएनए तो हम ले लेंगे, मगर उसको मैच किसके साथ करेंगे, क्योंकि इतनी पुरानी कोई रिपोर्ट ही नहीं है कि ऐसा कोई बच्चा गायब हुआ है। और फिर लास्ट में वही दिखा रहे होते हैं कि आदमी फिर से कुछ बॉडीज़ दबा रहा होता है और यहीं पे ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.